ओम श्री गणेशाय नमः। आज हम बात करेंगे दीपावली 2024 कब है, 31 अक्टूबर या 1 नवंबर को, और महालक्ष्मी पूजा किस दिन करें, कौन सा समय, कौन सा मुहूर्त आपके लिए शुभ रहेगा और किस देवी देवता का पाठ पूजन करना चाहिए दीपावली के दिन, तो समस्त जानकारी प्राप्त करेंगे इस वीडियो से। तो हम सर्वप्रथम बात करेंगे श्री महालक्ष्मी पूजा शाम के समय छः बजे से लेकर नौ बजे के बीच में आप कभी भी कर सकते हो। शुभ मुहूर्त की बात करें तो जिस समय आपके माता पिता, आपका पूरा परिवार एक साथ मिलकर महालक्ष्मी की पूजा करेंगे, उस समय आपके लिए शुभ मुहूर्त रहेगा। अकेला पाठ पूजन करने से आपको इतना अच्छा लाभ नहीं मिल पाएगा। अब बात करेंगे किस देवी देवता का पाठ पूजन करना चाहिए, तो सर्वप्रथम पंच देवता से लेके अपने इष्ट कुल देवता, कुल देवी का ध्यान करें, पूजन करें, कुबेर देवता का पूजन करें, श्री लक्ष्मी नारायण भगवान का पूजन करें और जो आपके ग्राम देवता है, ग्राम देवी है, उनके मंदिर जाइए, धूप दीप प्रज्वलित करें, उनसे प्रार्थना करें, हाथ जोड़कर ध्यान करें, जो भी आपने मिठाई ले रखी है वहाँ चढ़ाइए। अब बात करेंगे कि 31 अक्टूबर या 1 नवंबर को शुभ रहेगा दीपावली। तो 31 अक्टूबर दोपहर तीन बज के बारह मिनट से शुरू होगी अमावस तिथि और 1 नवंबर पाँच बज के चौदह मिनट यानी शाम के तक रहेगी। तो 31 तारीख भी आप मना सकते हो, शुभ रहेगा, और 1 नवंबर को भी आप मना सकते हो, शुभ रहेगा। तो दोनों ही दिन शुभ रहेगा। तो और विशेष आपने ध्यान देना है, बहुत अच्छा त्यौहार है, पूरा प्रकृति में प्रकाश होता है, जीवन जो भी अंधकार होता है वो दूर होता है, प्रकाशमय हो जाता है प्रकृति में। पर विशेष ध्यान दीजिए कि पटाखे निषेध है, इससे वातावरण अशुद्ध होता है, मनुष्य से लेके जीव जंतु, पेड़ पौधे सब पर ही इसका प्रभाव पड़ेगा। तो जितना हो सकता है पटाखों से दूर रहे। सुबह धूप दीप प्रज्वलित करें, इससे वातावरण में शुद्ध होगा, आपके जीवन, आपके जो पीढ़ी है, आगे आगे जो भी पीढ़ी होगी उनको भी अच्छा लाभ मिलेगा। तो इसलिए पटाखों से दूर रहे। इससे ही हमारा वीडियो का।